नमस्कार भारत के पहले मुबाइल न्यूज चैनल में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका इस खास न्यूज बुलिटन में खबरों का सलसला शुरू करने से पहले एक नज़र डालते हैं आज की हरलाइन्स पर स्वतंतरता दिवस के ठीक पहले पाकिस्तान ने किया सीज़ फायर का उलंगन भारतिय चोक्यों पर की फायरिंग भारतिय सेना ने दिया मूत और जवाब दिल्ली में पाक उचायुक बासित के नापाक बोल कहा ये जशन ये आजादी कश्मीर की आजादी के नाम आजादिक तक कश्मीर के लिए संगश जारी रहने की कही बाद ग्यारा दिन बाद कॉंग्रिस अध्यक्ष सोनिया गांधी को मिली अस्पताव से छुटी डॉक्टरों ने आराम करने की दी सला वार्ना सी में रोड शो के दोरान बिगडी थी तबियत नव जोज सिंग सी दू अगले सपता आप में हो सकते हैं शामिल पत्नी ने किया खुला सा अमरिंदर और बादल परिवर को बताया एक समान पिछले महीने राजे सभा से दिया था इस्तिफा और अब फटाफट एक नजर आज की कुछ और बड़ी खबरों पार भारत में पाकिस्तानी उचायोग अब्दुल बासित ने वर फिर कश्मीर का रागलापा है दिल्ली में पाकिस्तान उचायोग में पाकिस्तान दिवस कारिकरम में उन्होंने कहा कि इस बार की जशने आजादी कश्मीर की आजादी के नाम पर है बासित यही नहीं रुके उन्होंने कहा कि आजादी तक कश्मीर के लिए संगस जारी रहेगा उन्होंने कहा कि कश्मीर के लिए जान देने वालों की कुर्बानी बेकार नहीं जाएगी साथी बासित ने कहा कि पाकिस्तान ने भारत से रिष्टे सुधाने के लिए हमेशा प्रयास किये हैं पिछले महिने घाटी में आतंकी बुरहान वानी की हत्या के बाद से पाकिस्तान लगाता कश्मीर को लेकर बयान बाजी कर रहा है पिछले दिनों पिया मोधी ने भी कड़ा रुख अपनाते हुए कहा कि पाकिस्तान के कबजे वाला कश्मीर भी हमारा है अब पाकिस्तान को ब्लूचिस्तान और पी ओके में हो रहे अत्याचार पर भी जवाब देना होगा क्रिकेटर से एराजनेता बने नाउजोद सिंग सिद्दू अगले सप्ता आम आदमी पाटि में शामिल हो सकते हैं उनकी पत्नी नाउजोद को ने बताया कि कांगेस ने भी उनसे संपर किया था लेकिन उनके पती ने आपके साथ जाने का फैसला कर लिया था नाउजोद को ने शुकरवार को दिल्ली में केजरिवाल से मिलने के बाद ये जानकारी दी गोर तलाबे की सिद्दु ने पिछले महीने राजिसवास सिस्तिफा दे दिया था इसके बाद से उनके आप में जाने की अटकले लग रही है हालां कि उन्होंने अभी तक अपने पत्ते नहीं खोले नवजोत कोर ने बताया हम से कॉंग्रेस ने भी संपर किया लेकिन कैप्टन अमरिंदर और बादल परिवाल में कोई अंतन नहीं है दोनों की खिलाब प्रेश्टाचार के मामले हैं हम लोगों ने खुद को बनाया है और पंजाब में समरिद्दिल आना चाते हैं हम घमंड नहीं कर रहें लेकिन हम में और कैप्टन के परिवाल में कुछ भी एक जैसा नहीं है हैदराबाद के मादापूरी लाके में मैन होल की सफाई के दोरान चार लोगों की मोत हो गई दर्सलतीन मजदूर इस मैन होल की सफाई के लिए करने से इन लोगों की मोत हो गई गाइडलाइन्स के मुताबिक भिना सेफटी गेयर्स के मैन होल में क्लेणिंग के लिए उतरना मना है लेकिन इसका पालन नहीं हुआ लगता है रेल गाडियों में आवशक स्वीदाओं की जवाब देही तै कर दी गई है रेल मंत्राली ने अपने एक नए आदेश में कहा कि रेल गाडियों में दी जाने वाले सभी स्वीदाओं के लिए ट्रेन सुप्रिटेंडेंडन यानि टी एस की जवाब देही होगी नए आदेश के मताबिक सबसे पहले स्वेवस्ता को दिल्ली डिविजन के अंतरगत मैंटिनेंस की जाने वाली राजधानी एक्सप्रेस ट्रेनों में लागू किया गया है पाइलेट प्रोजक्त के तोर पर इस विवस्ता को राजधानी ट्रेनों में चला कर देखा जा रहा है और इससे मिलने वाले फीड़बैक के बाद इसको दूसरी सभी ट्रेनों में लागू किया जाएगा अगर गाड़ी में स्वीदाओं में कोई कमी है तो आप ट्रेन सुप्रीटेंडेंडन को शिकायत कर सकते हैं और इसके लिए सम्मदद गाड़ी में ट्रेन सुप्रीटेंडेंडन का फोर नंबर चस्पा किया जाएगा ट्रेन पर मोज़त साभी रेल करमचारी और बहारी अजेंसी के साभी सुपर्वाइजर ट्रेन सुपरिटेंडेंडन को रिपोर्ट करेंगे EPFO जल्दी अपने चार क्रोड से दिक अंशुधार को कोससता घर खरिदने के लिए EPFO को गिरिवी रखने और EMI अदा करने के संबन में इस कोश के उपयोग की अनुमती देने के लिए योजना पेश करेगा श्रम सचियू शंकर अगरवाल ने कहा कि EPFO सदस्यों के लिए आवास योजना पर काम कर रहा है इस योजना के तहर सदस्यों को घर खरिदने के लिए पने भ renovation निदी कोश को गिरिवी रखने के लिए इनुमती होगी श्रम मंतरी के दिख्षता में इपी एफो के केंदरी नियासी बोर्ट के अगली बैटक अगले महिने होने की उम्मीद है बॉलिवर सुपरस्टार सलमान खान की शादी हमिशत चर्चा का विशे रही है उन्होंने ट्वीटर पर घुशना की है कि वो एक रेडियो शो की मेजवानी करेंगे लेकिन उन्होंने अपने फॉलिवर से सलमान की शादी को लेकर सवाल नहीं पूछने का आगरे किया सलीम ने ट्वीट किया सलमान कब शादी करेगा इसके लाव आप मुझे से कोई भी सवाल पूछ सकते हैं खुदा भी ये नहीं जानता सलीम 70 mm शो का रेक्रम की मेजवानी करेंगे जो हर शनिवा और रिवर को प्रसारित होगा ऐसी खबर है कि सलमान नौमर में शादी करने की उचना बना रहे हैं खबरों के मताबिक वो रोमानिया मोडा लूलिया वंतुर के साथ डेटिंग कर रहे हैं माइकल फेलिप्स ने रियो ओलम्पिक में अपने आकरी इवेंट चार गुना सो मीटर मेडल रिले में गोल्ड मेडल जीतने के बाद सन्यास लेने की घोशना कर दी है रियो में पाँच गोल्ड के साथ फेलिप्स अब तक 23 ओलम्पिक गोल्ड मेडल जीत चुके है ओलम्पिक के इतियास में वो सबसे ज़्यादा गॉल्ड मेडल जीतने वाले खिलाडी बन गई है रियो ओलम्पिक में ये अमेरिका का 24 वा गॉल्ड मेडल साबित होगा माइकल फिलिप्स ने रियो ओलम्पिक में अपने आखरी इवेंट चार गुना सो मीटर मेडले रिले में गॉल्ड मेडल जीतने के बाद सन्यस लेने की घोशना कर दी है रियो में पांच गॉल्ड के साथ फिलिप्स अब तक 23 ओलम्पिक गॉल्ड मेडल जीत चुके हैं ओलम्पिक एतियास में वो सबसे ज्यादा गॉल्ड मेडल जीतने वाली खिलाडी बन गए है रियो ओलम्पिक में ये अमेरिका का 24 ओल्ड मेडल साबित हुआ ये अमेरिका का 1001 ओलम्पिक पदक था अमेरिका के लिए 1000 वो उलम्पिक पदक महिला रिले टीम ने हासिल किया इस उलम्पिक में अपने 6 इवेंट में से फेलेप्स ने 5 गोल्ड मैडल अपने नाम किये एक इवेंट में उन्हें सिंगापोर के स्कूलिंग से हार का सामना करना पड़ा था फिलिप्स ने साफ कर दिया कि वो 2020 टोक्यो उलम्पिक में हिस्सा नहीं लेंगे और ये उलम्पिक ही उनका आखरी उलम्पिक था सोतंतरता दिवस से एक दिन पहले पाकिस्तान ने संगर्श विराम का उलंगन किया है समाचार एजन्सियों के मताबिक जम्मू कश्मीर के पुंच सेक्टर में इस्तिध भारते सेना की चोक्यों पर पाकिस्तानी सेना ने बिना उकसावे के फाइरिंग की मेडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान की और से छोटे और आटोमेटिक अतियारों की मदद से फाइरिंग की जा रही है मोर्टरार दागे जाने की भी खबर है हालंकि भारते सेना ने भी मोर्चा संबाल लिया है और हमले का जबाब दे रही है हालंकि इस हमले में अभी तक किसी के घायल होने की कोई सुचना नहीं है कश्मीर में बूड़ा मरनाथ की यात्रा पर जा रहे लोगों की बस पर हमला हुआ इस हमले में 15 लोग घायल हो गई इनमें से ज्यादतर शरधालू थे जो की बूड़ा मरनाथ के दर्शन के लिए जा रहे थे बूड़ा मरनाथ कश्मीर के पुंच सेक्टर में पड़ता है हमला उसी के रास्ते में शनिवार रात 8 बजे के करीब हुआ फिलाल ये साफ नहीं है कि हमला किसीद से किया गया था लेकिन माना जा रहा है कि बस पर ग्रेनेड फेका गया था बस उस वक्त बस स्टैंड पर खड़ी थी ये लोग उसी रात जम्मू से वहां पहुँचे थे और अगले सुबह बूडा मरनात के लिए अपनी पहली यात्रा शुरू करने वाले थे पुलिस को ब्लास्ट के पिछे दो लोगों पर शक्ता दोनों को पकड़ लिया गया है फिलाल इलाके की सुरक्षा बढ़ा दी गई है स्वतंत्रता दिवस के मदेनजर टाइड सिक्योर्डिक के बीच ऐसा ब्लास्ट कैसे प्लान किया गया ये फिलाल साफ नहीं हो पाया है कश्मीर को लेकर पाकिस्तान के दुष प्रचार के खिलाब भारत का रुख लगातार कड़ा होता जा रहा है पीया मोधी के बाद अब केंद्रिय मंत्री जितेंद्र सिंग ने शनिवार को पाकिस्तान पर जम कर भड़ास निकाली और कहा कि अगले साल पोक में तिरंगा लहराएंगे कश्मीर में हिंसा को लेकर पाकिस्तान के लगातार होहले के बीज शुक्रुवार को मोधी सरकार ने सक्त रवाई अपनाते होए पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर के लोगों की अवाज उठाने और ब्लूचिस्तान में पाकिस्तान की कारवाई का मुद्दा उठाया था इस एलान के एक दिन बाद ही केंद्रे मंत्री जितेंद्र सिंग ने शनिवार को फिर पाकिस्तान पर हमला बोला केंद्रे मंत्री ने कहा कि एक आजादी की लड़ाई अभी बाकी है अपने भाई जो पाक दिकित कश्मीर में है उन्हें स्वतंत्र कराना है उत्य प्रदेश में अगले साल होने वाले विदानसबा चुनाओं से पहले पार्टी का प्रचार करते होई बीजेपी अध्यक्षमित शाह ने पक्षी दलो पर हमला बोला शनिवार को उन्होंने कहा कि अधिस सपा सत्ता में लोटी तो एक जाती विशेश के लिए ही काम करेगी वही बीयेस्पी के वल अपने विकास के लिए काम करेगी किसी जाती के लिए नहीं इस दोरान शाह ने मोहनलाल गंज से बीजेपी सांसद कोशल किशोर के घर पर लंच भी किया बीजेपी सांसद ने दलितों के लिए लंच का अजन किया था किशोर ने आरोप लगाया कि बीजेपी के विपक्षी दलितों पर अत्याचार कर रहे हैं और दोश बिजेपी पर मड़ रहे हैं। इधर मायावती नमिच्छा के लंच के बाद पलट वार करते हो इसे एक रासनितिक नाटक करार दिया। उन्होंने कहा कि कोंगिस नेता भी इस तरह की हरकते कई बार कर चुके हैं। पर दोशियर त्यार करने का मोधी का निर्देश हिंदूों का नकसली प्रोफाइल त्यार करने जैसा है। क्योंकि वे ऐसे लोग हैं जो गायों की रक्षा के लिए अपनी जान दे देते हैं। प्रधान मंतरी के बयान पर आसन तोश और पीड़ा प्रकट करते हुए उन्हों प्रधान मंतरी नरिंद्र मोधी को भारत रतन सचिन तेंदुरकर ने शानदा सुजाव दिये हैं। महान किरकेटा और रियो ओलम्पिक के गुडवी लेम्बेंस जर सचिन तेंदुरकर ने पीम से 70 वे सुतंदुरता दिवस के कुछ ऐसे खिलाडियों का जिक्रे करने का आ अधिक निराश हैं। और वैसे खिलाड़ी बहुत हाद तक पेरितोंगे जो अब भी संगर्श कर रहे हैं। नदी ने 204 मीटर के वर्निंग लेवल से उपर आकर खत्रे के निशान को छूलिया है। शनिवार रात 11 बजे तक 94 ट्रेनों का रूर बदला जा चुका है जबकि 34 ट्रेन कोईंसिल करनी पड़ी। इस न्यूज बुलिटिन में फिल हाल इतना ही ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए जोड़े रही मेटर टीवी से नमस्कार